हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi Chess Videos में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Bobby Fischer की एक काफ़ी बेहद ही खूबसूरत गेम और उनकी one of the best game देखने वाले हैं, जो कि उन्होंने 1967 में Lhamsuren Myagmarsuren के सामने खेली थी, जिसमें Bobby Fischer के White पीसेस थे और Bobby Fischer ने गेम की शुरुआत ई फोर से की एंड now Black ने रिप्लाई दिया E six French defence. Bobby Fischer ने खेला डी थ्री। सो ये जो है King's Indian Attack है और King's Indian Attack जो है आप वेरियस मूव ऑर्डर से खेल सकते हो। आप पहले नाइट एफ थ्री खेल सकते हो या फिर जी थ्री के लिए जा सकते हो। सो King's Indian Attack किसके सामने खेला जा सकता है, जो कि आप ब्लैक की मेजोरिटी ऑफ ओपनिंग के सामने खेल सकते हो। फॉर एग्जांपल आप देख रहे हो कि यहाँ पे फ्रेंच के सामने Bobby Fischer जी ने खेला है King's Indian Attack. आप जो है कैरोकान के सामने खेल सकते हो, आप जो है सिसिलियन के सामने खेल सकते हो। सो ये पूरा सिस्टम है। यहाँ पे डी फाइव ब्लैक ने खेला and now knight to D two, क्योंकि ब्लैक की थ्रेट थी ई फोर पे कैप्चर करना और जब हम कैप्चर करें तो वो शायद जो है क्वीन एक्सचेंज कर सकता है। सो इसलिए knight to D two and now knight F six, G three, C five and now bishop to G two, knight to C six and now knight G to F three, bishop E seven और इस पोजीशन में दोनों ने कैसल किया। सो इस तरह की पोजीशन में अब White का प्लान क्या होता है दोस्तों, White जो है वो ट्राई करता है कि किंग साइड कुछ स्पेस उसको मिले। यहाँ पे जैसे कि उसको ई फाइव खेल के स्पेस मिल रही है एंड फॉर एग्जांपल किसी भी तरह से ब्लैक ई फाइव जो है स्टॉप करने में कामयाब होता है, then white usually S C three D four and then E five ऐसा कुछ प्लान करता है। वो ट्राई ये भी करता है कि उसका बिशप ऑन जी टू जो है उसको भी लाइफ दी जाए। यहाँ पे ई फाइव गेम में Bobby Fischer ने खेला and now knight to D seven, rook to E one क्योंकि ई फाइव पॉइंट पर अटैक था and now B five. So black का जो है टिपिकल प्लान है, ब्लैक क्वीन साइड अटैक करता है and now knight to F one. Knight F one का यूजुअल प्लान ये होता है कि White एच फोर के लिए जाता है, then knight to H two and आगे चल के जो है सेम नाइट जी फोर पे, और White जो है किंग साइड अपने पीस इकट्ठा करता है और उधर अटैक करने की ट्राई करता है। यहाँ पे अब बी फोर ब्लैक ने खेला and now H four A five. So देखिए दोनों जो है वो अपनी अपनी स्ट्रेटेजी खेल रहे हैं। White किंग साइड अटैक के लिए प्लानिंग कर रहा है, ब्लैक जो है वो क्वीन साइड एक्सपेंशन कर रहा है। Bishop to F four Bobby Fischer ने खेला जो कि सेकंड बेस्ट मूव है। ए फाइव के बाद मोस्ट पॉपुलर मूव है नाइट टू एच टू, जैसा कि मैंने पहले बताया था। बट एनीवेज Bobby Fischer ने बिशप टू एफ फोर खेला and now A four and now A three. So B captures A three, B captures A three and now knight to A five. So ये मूव जो है दोस्तों ऑलरेडी आउट ऑफ थियरी है। यहाँ पे Bobby Fischer ने नाइट टू ई थ्री खेला और से इस पोजीशन में आप सी फोर करके आ, कुछ जो है एक्सपेंशन करने की ट्राई करते हो, बट वो इतना अच्छा नहीं है क्योंकि सी फोर के बाद हम सिंपली उधर कैप्चर कर सकते हैं and after D captures on C four knight to G five के लिए जा सकते हैं। सो अभी देखिए रुक पे भी अटैक है and after rook B eight queen to H five दोस्तों यहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और इनफैक्ट White के पास यहाँ पे विनिंग अटैक है। मैं एक सैंपल लाइन दिखा सकता हूँ काफ़ी जल्दी, वो कुछ इस तरह से, H six but then knight to G four आप जो है सेक्रीफाइस के लिए जा सकते हो and after H captures G five just bishop to E four and after G six bishop capture G six, F capture G six Queen captures G six check, king H eight and H captures on G five के बाद ओके यहाँ पे White के पास जो है विनिंग पोजीशन है। बट एनीवेज हमारी गेम में चलते हैं जहाँ पे नाइट टू ई थ्री के बाद बिशप टू ए सिक्स खेला गया। वो दोस्तों मैंने आपको वो लाइन इसलिए दिखाई था कि आपको पता चले कि कितना अटैकिंग पोटेंशियल है, क्योंकि जब भी आपके पीसेस जो है किंग साइड इकट्ठा हो जाते हैं आपको क्या करना है, ऐसे आपको दो पीस चाहिए चेकमेट करने के लिए, बाकी सारे जो पीस है वो सेक्रीफाइस करने के लिए है। क्योंकि उससे आप क्या करोगे सेक्रीफाइस करके कि किंग का जो सिक्योरिटी है, मतलब किंग का जो ये वॉल है उसको आपको ब्रेक करना होता है। But anyways bishop A six and now Bobby Fischer ने खेला bishop to H three. So यहाँ पे प्लान क्या हो सकता है, प्लान कुड बी लाइक आप नाइट जी फाइव जा सकते हो, क्वीन एच फाइव जा सकते हो, एंड कई केस में जो है आप ई सिक्स या तो एफ सेवन पे सेक्रीफाइस भी दे सकते हो, क्योंकि बाद में जो है bishop capture E six possible होता है। डी फोर एक्चुअली Black ने खेला, सो नाइट पे अटैक है and knight F one. So इस नाइट का भी प्लान क्या हो सकता है, knight might be H two to G four जा सकती है या knight D two to E four जा सकती है। सो यहाँ पे दोस्तों ये नाइट का जो जर्नी है वो आपको पता होना चाहिए कि नाइट का मैनूवर किस तरह से होता है। Knight to B six Black ने खेला and now knight to G five, और इस पोजीशन में से आप जो है डायरेक्टली नाइट को अटैक करते हो with H six, but then दोस्तों वहाँ पे क्वीन टू एच फाइव जो है वो काफ़ी डेंजरस है। से आप जो है पीस को कैप्चर करते हो, but then H capture G five and after G six just queen to H six, और आगे चल के नाइट जो है वो H two G four and F six आ सकती है, और उधर जो है White को विनिंग एडवांटेज है। सो गेम में चलते हैं जहाँ पे नाइट टू जी फाइव के बाद actually knight to D five खेला गया। सो नाइट डी फाइव का पॉइंट क्या है, अभी बिशप पे अटैक है। सो Bobby Fischer ने यहाँ पे बिशप टू डी टू खेला and now bishop captures on G five, जबकि बिशप टू डी टू के बाद से आप जो है वो नाइट टू सी थ्री के लिए जाते हो, but then queen to H five possible है एंड आफ्टर एच सिक्स आप जो है इवन एफ सेवन पे सेक्रीफाइस दे सकते हो। और यही पॉइंट था दोस्तों बिशप ऑन एच थ्री का। अब देखिए rook captures F seven then bishop captures on E six. So minimum आपको क्या मिल रहा है, मिनिमम यहाँ पे हमें एक्सचेंज इन दो पॉइंट मिले अगेंस्ट दो माइनर पीसेस। सो ये जो है मोर देन इनफ है, और प्लस Black के किंग के ऊपर जो है वो White का काफ़ी ज़बरदस्त अटैक भी है। सो फॉर एग्जांपल कुछ प्लान ऐसा है कि bishop capture H six and after pawn capture just queen to G six, और बाद में जो है वहाँ पे रुक को फ्री में विन किया जाए। सो White का अटैक भी जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और मटेरियल जो है वो भी यहाँ पे White को काफ़ी अच्छा मिल चुका है। Okay so bishop to D two के बाद एक्चुअली Black ने इस पावरफुल नाइट को यहाँ से हटा दिया with bishop captures on G five and now bishop captures on G five, queen पे अटैक है और यहाँ पे एफ सिक्स इतना अच्छा नहीं है क्योंकि ई सिक्स जो है काफ़ी वीक हो रहा है। Queen to D seven Black ने खेला and now queen to H five, rook F to C eight and now knight to D two, सो नाइट डी टू का प्लान है दोस्तों कि हम जो है नाइट टू ई फोर जाना चाहते हैं। So knight to C three खेल के नाइट ई फोर को स्टॉप किया गया, but now bishop to F six, what a move, काफ़ी पावरफुल मूव है दोस्तों। और यहाँ पे इस बिशप को कैप्चर ही नहीं किया जा सकता। से आप जो है बिशप को कैप्चर करते हो with G captures on F six, but then pawn captures on F six, और फिलहाल के लिए थ्रेट है queen G five check and then queen G seven and king to E eight के बाद queen to G eight checkmate. So से आप मूव करते हो किंग टू एच एट ताकि आप जो है रुक जी एट खेल पाओ। बट then दोस्तों नाइट टू एफ थ्री, सो अभी थ्रेट है हमारी नाइट टू जी फाइव या तो नाइट टू ई फाइव, दोनों ही काफ़ी डेंजरस है। ऐसे आप जो है नाइट टू डी फाइव खेलते हो एफ सिक्स को कैप्चर करने के लिए, बट उस केस में दोस्तों queen to H six, G seven पे चेकमेट की threat, and after rook to G eight just knight to E five जो है यहाँ पर विनिंग है। पॉइंट ये है कि आफ्टर क्वीन ई एट हम जो है बिशप जी टू जा सकते हैं और उधर से जो है bishop to just E four आ रहा है, for example queen F eight, but then also दोस्तों bishop to E four. Point ये है कि क्वीन को कैप्चर नहीं किया जा सकता, otherwise knight captures on F seven checkmate हो रही है। सो इतना पावरफुल अटैक दोस्तों यहाँ पे जो है मिल रहा है। आप माइट भी सोच रहे हो कि नाइट एफ थ्री के बाद क्यों ना क्वीन टू ई एट खेला जाए ताकि क्वीन जो है वो जी एट पे आ पाए, पर then दोस्तों नाइट टू जी फाइव फिर भी आएगा and after queen G eight just knight captures on F seven, और यहाँ पे हमें जो है मिनिमम क्वीन मिल रही है। सो ये पोजीशन जो है वो वाइट के लिए विनिंग है। सो हमारी गेम में चलते हैं जहाँ पे बिशप टू एफ सिक्स के बाद ब्लैक ने जो है ये ज़रूरत नहीं कि ब्लैक ने जो है वाइट का बिशप कैप्चर नहीं किया, ब्लैक ने खेला queen to E eight, but now knight to E four, और फिलहाल के लिए इस नाइट को कैप्चर नहीं किया जा सकता। For example knight captures on E four but then rook captures on E four, और अब जो है रुक टू ई फोर भी सॉरी रुक टू जी फोर भी आ रहा है। से आप जी सिक्स करते हो फिर भी rook G four and after queen to F eight, यहाँ पे दोस्तों जस्ट जो है चार मुँह में ही चेकमेट हो सकती है कुछ इस तरह से। Rook captures on G six, pawn से मारोगे तो मेट हो रही है, and after F capture G six just bishop capture E six check. So queen to जो है एफ सेवन खेलना force and then queen to H six, और जी सेवन पे चेकमेट जो है वो आप स्टॉप ही नहीं कर सकते। सो वाइट जो है कम्प्लीटली विनिंग है। सो नाइट ई फोर के बाद इवन इस नाइट को कैप्चर करना भी इतना अच्छा नहीं है। गेम में पहले जी सिक्स खेला गया and after queen to G five अब ब्लैक ने जो है ई फोर पे कैप्चर किया। रीज़न ये है कि क्वीन अभी एच फाइव पे नहीं है। So knight captures on E four, rook captures on E four and now C four H five and now C captures on D three. So देखिए दोस्तों ब्लैक का पॉन जो है ऑलरेडी काफ़ी डेंजरस है, क्योंकि जैसे ही वो सी टू पे अपीयर होता है सी वन पे नई क्वीन भी बन सकती है। बट यहाँ पे Bobby Fischer ने जो है उसकी कोई परवाह नहीं की, क्योंकि उनका किंग साइड का अटैक जो है वो काफ़ी पावरफुल है। उन्होंने खेला रुक टू एच फोर और इस पोजीशन में से आप जो है सी टू पे कैप्चर करते हो देन Bobby Fischer जा सकते हैं H captures on G six के लिए and after F captures on E six इस पोजीशन में जो है यहाँ पे क्वीन बनाना भी कोई इतना अच्छा नहीं है, क्योंकि हम रुक से मार देंगे, जब रुक से वो मारेंगे तब किंग एच टू खेल देंगे और ऐसा ही कुछ कंटिन्यूशन जो है हम आगे चल के डिस्कस करेंगे। For example F captures, but then हम खेल सकते हैं रुक टू एच सेवन और यहाँ पे से अब आप जो है क्वीन बनाते हो, but then rook captures, rook captures and now king to H two. So दोस्तों अभी जो है फिलहाल के लिए हम रुक एच एट खेलना चाहते हैं। इनसे आप जो है king captures on H seven खेलते हो, but then queen H four, king G eight, queen H eight and after king F seven queen to G seven checkmate हो जाएगी। So rook to H four के बाद पॉन को कैप्चर करना इतना अच्छा नहीं है, इसीलिए ब्लैक ने रुक टू ए सेवन खेला और उन्होंने जो है वो सेवन्थ रैंक से डिफेंस किया। And now bishop to G two, bishop G two का पॉइंट है दोस्तों, बिशप टू ई फोर से जो है बिशप को अटैक में शामिल किया जाए। यहाँ पे D captures on C two black ने खेला and now queen to H six. So दोस्तों अब क्या करें, यहाँ पे जो है Bobby Fischer ने चेकमेट की थ्रेट लगाई है, उसे आप ट्राई करते हो C one equals to queen की, but then rook capture C one, rook capture C one और अभी इस रुक को कैप्चर करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे आप जा सकते हो किंग टू एच टू के लिए। सो अब जी सेवन चेकमेट को सेव करने के लिए queen F eight force. But अब यहाँ पे दोस्तों वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि Bobby Fischer ने क्या प्लान करके रखा है। ऑल दो ये वेरिएशन है, बट ऐसा ही कुछ जो है रियल गेम में भी हुआ आगे चल के वो हम देखेंगे। यहाँ पे दोस्तों Bobby Fischer ने प्लान किया है queen captures on H seven, brilliant move, काफ़ी बढ़िया क्वीन का sacrifice. And after king captures on H seven, just H captures on G six double check. So आप जी एट पे जाते हो तो rook to H eight mate हो रही है, एंड अगर आप किंग से पॉन को कैप्चर करते हो then bishop to E four checkmate हो रही है। सो ये प्लान था बिशप ऑन जी टू का। क्वीन टू एच सिक्स के बाद गेम में क्वीन टू एफ एट खेला गया, बट ये जो है गेम को काफ़ी जल्दी फिनिश कर देगा, क्योंकि यहाँ पे अब queen captures on H seven check and after king captures on H seven just H captures on G six double check, जिसमें जो है हमने देखा कि किंग जी एट में एच एट पे मेट हो रही है and king captures on G six में bishop to E four checkmate हो रही है। सो दोस्तों कैसी लगी आपको Bobby Fischer की ये पावरफुल अटैकिंग गेम और आज का ये वीडियो? आई होप मेरा वीडियो और ये गेम दोनों ही आपको काफ़ी पसंद आए होंगे। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपने कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।